दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कुछ ऐसे खुबसूरत मैला किर्केटर और उनके लव स्टोरी के बारे में जो आपने बहतरीन खेल के साथ साथ अपनी बेहत खुबसूरत लुक्स के लिए भी जानी जाती हैं इन में से कुछ मैला किरकेटर्स तो ऐसी भी हैं जिनके खुबसूरती के सामने बॉलिवुड की हिरुआइने भी फीकी पड़ जाती हैं तो चलिए दोस्तो वीडियो को सुरू करते हैं नमबर एक तानिया भाटिया दोस्तो भारती मैला किरकेट टीम की स्टार बल्लेवाज तानिया भाटिया दुनिया की सबसे खुबसूरत मैलाओं मैसे एक हैं तानिया भाटिया तेज साल की बिकेट कीपर बल्लेवाज मैला किरकेट टीम का उबरता हुआ एक सितारा है तानिया बाटिया ने बारत के लिए साल 2018 में अंतर राश्टी किर्किट में कदम रखा दोस्तो तानिया बाटिया मातर 16 साल की उम्र में इंडिया स्कौार्ड में भी सामिल हो गई तानिया बाटिया अपने खेल के साथ साथ अपने खुबसूरती के लिए भी जानी जाती है तानिया बाटिया के उम्र अभी 16 साल है और अभी इनकी साधी नहीं हुई है दोस्तों बात करें तानिया बाटिया के लव स्टोरी के बारे में तो इनका किसी के साल लव अफैर भी नहीं है और या सोशल मीडिया पर काफी ज़्यादा एक्टिव रहती हैं नमबर दो हरलीन देवल दोस्तो हरलीन देवल भी दुनिया की सुबसुरत महिला किरकेटरों में से एक हैं जो दाएं हाथ की हरलीन देवल एक युवा खिलाडी हैं जो इस समय भारती टीम की तरफ से खेलते हुए खेल में तहलका मचा रही हैं या कभी दाइने हाथ से लेग स्पिन की गेंदवाजी भी कर सकती हो या आपने केल और खुपसूरती के कारण सो पुनिया राइट फेंड की ओपनिंग बल्लेवाजी बल्लेवाज हैं लेकिन दोस्तों जितना जादू इनका किर्केटर की पिछ पर चलता है इससे कहीं ज्यादा इनका जादू इनके लुक्स और खुबसूरती का इनके फैंस पर पढ़ता है दोस्तों प्रिया पुनिया इनके अपने खुबसूरती के दम पर काफी फैंस के दिलों में अपनी जगा बना चुकी हैं प्रिया साल 2018 में भारती किर्केट टीम का हिस्सा बनी और इन्हों ने अपना पहला इंटरनेशनल मैच न्यूजी लेंड के खिलाप 6 फरोरी 2019 को खेली थी इसके बाद इन्हें T20 किर्केट में सफलता मिली और इन्होंने 2019 में 19 के सितंबर महीने में वंडे मेच के दोरां चोके भी लगाये थे आज बले प्रिया पुनिया इंडियन मैला किर्केट टीम में सामिल हैं लेकिन बच्पन में इन्होंने बैडमिंटन और पूटबॉल में अपना करियर बनाने क लिए सोची थी फिर एक समय के बाद इनको किर्केट में दिल्चस्पी बढ़ी और या भारत की सबसे खुबसूरत मैला किर्केटरों में सामिल हो गई नमबर चार इसमर्ती मंदाना बारती मैला किर्केट टीम के स्टार बल्लेवाज इसमर्ती मंदाना बेदी खुबसूरत हैं इसमर्ती मंदाना को कई लोग नेशनल क्रस भी कहते हैं सोचल मीडिया पर वा काफी सारे फोटो सेयर करती रहती हैं जिन पर लोग जम्प करके कमेंट भी करते हैं जिससे या तो साबित होता कि इस मृति मंदाना सिर्फ खेल के मैदान में ही अपने पैंस का दिल नहीं जितती बलकि खेल के मैदान के बाहर भी उनके पैंस बहुत अधिक हैं आपको बता दे कि इस मृति को अर्जुन अवार्ड भी मिल चुका है और किर्केट के अलावा इन्हें खाना बनाने की भी रूचे हैं दोस्तों बात करें इस मृति मंदाना के लव स्टोरी के बारे में तो लंबे समय से ऐसी खबरे सोसल मीडिया पर को जनुदिन की बदाई देते नजर आते हैं नमबर पाँच एलिस पेरी एलिस पेरी को दुनिया के सबसे खुबसूरत महिला किर्केटर माना जाता है पेरी सबसे खुबसूरत एथलीटों में सुमार होने के साथ साथ दुनिया की सबसे अमीर महिला किर्केटर वे हैं दोस अस्टीग फुटबॉल और साथ ही ऑस्टेलिया किरके टीम दोनों खेलों के लिए डेबिय किया था है एलिस अपने खेल के साथ साथ अपनी खुबसूरती से भी सभी को अपना दिवाना बना देती हैं दोस्तों एलिस पेरी ने साल 2015 में जादी की थी लेकिन किसी गटना के का चändig पांट पांच साल के बाद इनका त्लाक हो गया दोस्तों खरादों ख़रों के मुताब्येरी फिलाद उस्टेलियाई फूटबॉल लेग میں क्हेलने वाले खिलाड़े को डेट कर रही हैं जो इस समय फुटबॉल कलब के एक कफ्तान भी हैं दोस्तों एलिस पेरी ने अब तक इस रिष्टे को सर्वजनिक नहीं किया है लेकिन अस्टेलिया ही मीडिया के मताबिक दोनों को एक साथ काफी बार देखा गया है नमबर चाहरा तेंदूलकर 1989 में जन् अपनी खुबसुरती और बरडलुक के लिए भी मसहूर हैं और इनका भी नाम खुबसूरत महील душ क्रिकेट्रों में साम्मिल है नमबर साथ शाद कांगा इम्तियाज दोस्तों पाकिस्तान के खुबसू़रत महील 결कार काईना इम्तियाज जैसा इनका नम है वैसा हिंका काम और दोस्तों काइनात ने केवल अपने खेल से ही नहीं बलकि अपनी खूबसूरती की वजह से भी किर्केट के मैदान पर बहुत से लोगों का दिन जीता है। काइनात के चाहने वाले चरो तरफ हैं और सोशल मीडिया पर भी इनको परसंद करने वाले की संग्या बहुत ज़्यादा है। काइनात की खूबसूरती का भी कोई जवाब नहीं है। इंस्ट्राग्राम टू को मोहमद बकार उद्दीन साधी की है। केट क्रोस इस खूबसूरत किर्केटर महिला की सुची में अपनी जगा बनाने वाली हैं। एक और अंग्रेजी खिलाडी केट क्रा से दाएं हाथ की देजगेंद्वाजी लंका सायर अकेडमी में प्रवेस पाने वाली पहली मैला किर्केटर में से एक थी। लगबग एक दसक के अपने किर्केटर करियर में पेट ट्रॉक्स ने अपनी टीम को कई महात्पूर्ट जीत दिलाई है। कर्सक विक्तित्व के अलावा पे क्रॉस आईपियल में सीएसके का समर्तन करने के लिए काफी ध्याना अकरसित करती हैं और काफी ज्यादा चर्चा में रहती हैं नमबर नो जहां। आरा आलम बांगलादेश की खुबसूरत महिला कर्केटर जहां आरा आलम खुलाना खुलना में पैदा हुएं भी थी या बन्लेबाद बांगलादेश के लिए खेलती हैं दोस्तों इनका आखों में काजल लगाने का अंदाज एक दम से जिदा है। किर्केट मेंदान पर खेलने के लिए तो सुर्खियां बटोरी ही हैं लेकिन वह अपने बेतरिन मेकप के लिए भी सुर्खियों में रहती हैं और अपनी आखों में ऐसे ही काजल लगाकर में उतरती हैं आप इन तस्विरों में देख सकते हैं जहां आरा आलम सोसल मीडिया पर भी बहुत ज़्यादा एक्टिव रहती हैं और आपनी तस्वीरे सोसल मीडिया पर हमेसा पोस्ट करती रहती हैं इनको भी चाहने वालों ने कि संख्या बहुत ज़्यादा है इनके नाम किरकेट के बहुत सारे रिकॉर्ड्स भी दर्दें जहां आरा आलम किरकेट केलने के लिए बहुत ज़्यादा संगर्ज की हैं और बाद में उन्हें सफलता मिली है नमबर दस मिताली राज दोस्तों मिताली राज का नाम दुनिया की सबसेश्ट बल्ले वाज़ों में सुमार है उन्होंने कई सालों तक बारती टीम का नेतित किया है और बल्ले के साथ भी कई बैतरी निकार्ड बनाये हैं उन्हें टीम के स्टम्ब के रूम में देखा गया उन्होंने वन्डे में छे हजार से भी ज़्यादा रन बनाये हैं और उनका या रिकॉर्ड अब तक कोई भी खिलाडी नहीं तोड़ पाया है मिताली राज को अरजुन अवाड और पदमस्री पुरुसकार भी मिल चुका है दोस्तो मिताली राज अपने बल्ले वाजी के लिए साथ साथ अपनी खुबसूरती के लिए भी जानी जाती है अगर बात करें इनकी लग स्टोरी की तो इन्हों ने एक एंटर्वी में खुद बताया है कि मैं साथी की बात बहुत समय पहले ही अपने दिमाग से निकाल चुकी हूँ उस समय ही जब मैं युगा थी जब मैं बिवाहिक लोगों को देखती हूँ तो मुझे लगता है कि मुझे सिंगल ही रहना ठेक है मिताली राज ने अभी तक साथी नहीं की है और इस समय उनकी उम्र लगबग 40 साल हो चुकी है नमबर 11 इसा बेल जोएस इसा बिल जोएस आयरलेंड इस्टार महिला किर्केटर है उन्होंने भारत के खिलाब 1999 में अपना डेबिव किया था इसा बेल भी अप हमेशा अपनी खुबसूर्ती के कारण हमेशा चर्चा में बनी रहती हैं इंस्टाग्राम टू मारू इस लिस्ट में अगला नाम पाकिस्तानी महिला टीम की कप्तान और आल राउंडर मिस्वा मारूप का है खुबसूर्ती के मामले में वाभी किसी हेक्टरेस से कम नहीं है बिस्ट कप के दोरान वा अपनी बेटी के साथ काफी वाइरल हुई थी उन्होंने पाकिस्तान के लिए अब तक 118 वंडे में 2891 रन बनाए हैं और वही 111 टी टॉंटे इंटरनेशनल मेज में उन्होंने 2290 रन जड़े हैं बिस्तों अगर बात करें इनकी साथी की तो इन्होंने अबरार हैमस साथी की है जो की पेसे से एक सौप्ट्वेर इंजिनियर है न महीला किर्केटर आपको इन से सबसे अच्छी कौन अपनी राए निचे कमेंट बोक्स में लिखना ना भूलिएगा अगर वीडियों अच्छी लगी हो तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें धन्यों